दोस्तों नमस्कार। जो Parliament बीते 10 दिनों से ठप पड़ी थी, वही Parliament बीते 24 घंटों में ऐसी सक्रिय हो गई कि 24 घंटे के भीतर ही उसने एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नोटिफिकेशन निकाल दिया और नोटिफिकेशन भी राहुल गांधी की सदस्यता रद्द करने को निकाला गया और वह भी एक चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के फैसले को लेकर निकाला गया। यानी संसदीय राजनीति के इतिहास में कोई पहला मौका नहीं है कि कोई सांसद की सदस्यता रद्द की जा रही हो, लेकिन यह पहला मौका है कि फैसला मजिस्ट्रेट का और आरोप मानहानि का। इससे पहले जो भी सांसदों को लेकर नोटिफिकेशन जारी हुआ और संसद की सदस्यता रद्द की गई, उन पे बेहद गंभीर आरोप। लेकिन मानहानि का मामला, वह भी मजिस्ट्रेट का फैसला। सवाल अब यह नहीं है कि राहुल गांधी किस अदालत का दरवाजा खटखटाते हैं, सवाल यह है कि आखिर इतनी तेजी आई क्यों और इस तेजी के पीछे सरकार का कौन सा डर छुपा हुआ है और उस डर के मद्देनजर क्या वाकई सरकार को नजर आने लगा है कि 2024 में अगर मोदी सत्ता ही इस देश में मुद्दा बन गई तो फिर कहीं के नहीं बचेंगे। यह स्थिति क्या सरकार को कटघरे में खड़ा कर रही है? और आनन फानन में जिस रवानगी और तेजी के साथ फैसले लिए जा रहे हैं और आज का फैसला जो लिया गया वो हैरतपूर्ण इसलिए है क्योंकि जिन बातों का जिक्र Parliament में खुले तौर पर नारों की शक्ल में हो रहा था, नारों से पहले बहस के जरिए किया जा रहा था, उस बहस से पहले रैलियों में और सड़क पर होने वाले प्रदर्शनों में हो रहा था, उसको कानूनी जामा पहनाने के लिए सरकार की यह हरकत काबिले तारीफ या काबिले गौर करने वाली है। यह इसलिए क्योंकि हमें लगता है कि चंद कागजों को आज खोलने की जरूरत है, क्योंकि हमारे पास लोकसभा की उस पूरी की पूरी कमेटी की नोटिफिकेशन जो इससे पहले जारी हुए उनकी एक सूची है जिसमें जानकारी दी गई कि 32 सांसद इससे पहले Parliament की सदस्यता जिनकी रद्द की गई है वह हैं, उसमें bjp के 7 हैं, congress के 4 हैं, समाजवादी पार्टी के 3 हैं, आरजेडी के 6 हैं, झारखंड मुक्ति मोर्चा के 2 हैं, एआईडीएमके के 3 हैं। लेकिन इसकी सबसे खासियत बात यह है कि जिन 32 सांसदों की सदस्यता रद्द हुई उसमें से 22 या 23 सांसदों की सदस्यता 2014 के बाद रद्द की गई है। यानी इस दौर में सदस्यता रद्द करने के लिए और कानूनी जामा पहनाने की जो पहल थी वो पहल होते होते मानहानि मुकदमे तक आकर टिक गई। हम आज उस कच्चे चिट्ठे को आपके सामने खोलें और बताएं कि सरकार को डर किस बात का है। उससे पहले जरा समझिए कि बिहार के भीतर जो 6 आरजेडी के सांसद थे उन सभी की सदस्यता जो रद्द हुई उसमें 2 सांसदों की सदस्यता तेरह में रद्द हुई थी, एक लालू प्रसाद यादव और दूसरे जगदीश शर्मा, यह भी फॉडर स्कैम में फंसे थे। इसके अलावे फर्जरी केस में अनिल कुमार सहनी 2022 में, अनंत कुमार आर्म्स केस में 2022 में, रेप के केस में राज बल्लभ यादव 2018 में, इलियास हुसैन 2018 में भ्रष्टाचार के मामले में। यह बिहार का हिस्सा है जो आरजेडी के साथ जुड़ा रहा। अगर उत्तर प्रदेश में कदम रखिएगा तो वहां पर congress के एक ही हैं राशिद मसूद, जो भ्रष्टाचार के मामले में 2013 में उनकी सदस्यता रद्द हुई थी, लेकिन उसके बाद bjp के ऑफिस ऑफ प्रॉफिट 2015 में हमला करने का आरोप था कॉप्स पर समाजवादी पार्टी के नेता अब्दुल आजम का, जो सबसे ताजा तरीन मामला है 2023 का, इनकी सदस्यता भी रद्द की गई। और इस लिहाज से देखते चले जाइएगा तो Azam Khan hate speech, hate speech को लेकर इस देश के भीतर में सुप्रीम कोर्ट तक में बहस हुई और कहा गया हेट स्पीच से नेताओं को बचना चाहिए, तो क्या हर नेता को अगर उस कटघरे में खड़ा किया जाए? लेकिन मसला आज ये नहीं है। मसला सबसे बड़ा यह है कि क्या वाकई हम जब पूरी फहरिस्त देखते हैं तो इसमें स्मगलिंग है, रेप है, मर्डर है, करप्शन है, ज्यादा से ज्यादा कमाई करते हुए और किस रूप में लोगों को फंसाने की परिस्थिति है, पोल फ्रॉड भी है, लेकिन मानहानि नहीं है। तो पहली बार एक ऐसे सांसद की सदस्यता रद्द की गई और उसमें लिखना पड़ा कि यह एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। हमारे पीछे यह to be published in the Gazette of India extraordinary part two section three oblique two dated the twenty fourth March two twenty three, आज के दिन यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है लोकसभा सेक्रेटरीट की तरफ से, जिसमें जानकारी दी गई कि दरअसल जो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट सूरत के हैं और जो उन्होंने फैसला सुनाया CC oblique one eight seven one two oblique two thousand nineteen, उसके तहत जो आज जारी किया गया है वो नंबर इक्कीस ऑब्लिक चार पैरा तीन दो हजार तेईस टी ओ बी, ये जारी करते हुए इसको जानकारी दी गई कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का जो आर्टिकल 102 है और उसके section B of representation of people's act 1951 के तहत यह चीजें रद्द की जा रही है। यह पूरी नोटिफिकेशन की कॉपी है जिसके अंत में जो हस्ताक्षर किए गए हैं वहां पर उत्पल कुमार सिंह के किए गए, जो कि सेक्रेटरी जनरल है। सवाल यह नहीं है, सवाल है कि डर किस बात का है और ऐसी स्थिति क्यों आ गई और अब congress सड़क पर उतरकर संघर्ष 2024 की दिशा में करने के आगे बढ़ेगी। राहुल गांधी क्या जेल जाने को तैयार होंगे? जो जानकारी हमारे पास आई उसके मुताबिक राहुल गांधी कल भी तैयार नहीं थे कि जमानत लेनी चाहिए।
उनका मानना था कि चुनाव के वक्त कहा गया जो वक्तव्य है उसको लेकर इलेक्शन कमीशन ने कोई संज्ञान नहीं लिया, यानी उस दिशा में देखा तक नहीं कि राहुल गांधी कौन सा भाषण कर्नाटक के कोलार में दे रहे हैं। इलेक्शन कमीशन खामोश रहा। कर्नाटक के भीतर चुनाव आयोग और वहां के एडमिनिस्ट्रेशन ने भी कोई कार्रवाई नहीं की। वो कार्रवाई हुई गुजरात में, और गुजरात मॉडल की पहुंच और पकड़ 2014 से इस देश में कैसी है यह किसी से छुपा हुआ नहीं है। और गुजरात के सूरत में एक एमएलए की तरफ से जो यह जारी किया गया उसको लेकर समूची bjp यह कूद पड़ी, यह कहते हुए कि दरअसल यह पूरे के पूरे प्रधानमंत्री के खिलाफ ही दिया गया वक्तव्य है। और एक कदम और आगे bjp के अध्यक्ष आज बढ़ गए जब उन्होंने कहा कि दरअसल यह ओबीसी समुदाय में आते हैं तो पूरे ओबीसी समुदाय पर हमला है। यानी एक ऐसी मानसिकता और ऐसी परिस्थिति जिसमें डर इतना भयावह है, उस डर के पीछे का कारण क्या है? हमें लगता है कि आज सबसे पहले चंद पंक्तियों में उन बातों का जिक्र करना चाहिए, क्योंकि जो बात निकलकर अडानी कांड से निकली है उसमें जाहिर तौर पर इस देश की इकोनॉमी से खिलवाड़ है, इस देश के भीतर में मनी लॉन्ड्रिंग और ब्लैक मनी को लेकर संकट गहराया है, इस देश के भीतर में बैंकिंग का वैल्यूशन और बैंकिंग के द्वारा दिया जाने वाला जो निवेश है उसको लेकर संकट गहराया है, लेकिन सरकार खामोश है। और इस बात का जिक्र बार-बार हो रहा है कि कहीं अडानी फंसे तो कहीं मोदी तो नहीं फंस जाएंगे, कहीं ये क्रोनी कैपिटलिज्म का नेक्सस इस देश के भीतर में इतना बड़ा तो नहीं है जो पूरे के पूरे सिस्टम को चला रहा है। तमाम बातें कही जा रही हैं, लेकिन जब हम फैक्ट्स का जिक्र करना चाहते हैं कि फैक्ट्स फिगर क्या कहते हैं, तो उस दिशा में जरा समझने की कोशिश कीजिए कितनी बड़ी तादाद में इस दौर में पूरी फेरिस्त है जो स्कैम से भरी हुई है, जो इस दौर में स्कैम को उभारते हुए रिजर्व बैंक की तरफ से रिटर्न ऑफ करने की स्थिति में लाकर खड़ा बैंकों को कर देती है और कहती है कि अपनी बुक को ठीक करने के लिए ऐसा कीजिए। तो क्या सारे मामले उभर सकते हैं? क्या यह डर है कि अगर जेपीसी बैठ जाएगी और जेपीसी जब परिस्थितियों को टटोलने लगेगी तो इसीलिए यह हड़बड़ाहट दिखाई दी गई कि 24 घंटे के भीतर सदस्यता रद्द करने की दिशा में सरकार बढ़ गई। सहमति तो सरकार की रही होगी खुद अपने बूते किसी नियम कायदे कानून के तहत, क्योंकि हर कोई जानता है जैसे ही सजा दी गई वैसे ही 30 दिन के किसी भी अदालत में जिरह करने के लिए और वहां पर अपील करने के लिए 30 दिनों का स्पेस भी दिया गया। लेकिन बावजूद इसके लोकसभा सक्रिय, Parliament के भीतर से नोटिफिकेशन जारी और गैजेट में वो छप कर आकर मोहर के साथ खड़ा हो गया। अब आइए कौन सा डर है इस देश के भीतर में उन परिस्थितियों को लेकर सरकार के सामने कि अगर सरकार ही मुद्दा बन जाए और सरकार के इर्द गिर्द जो तमाम आर्थिक पक्ष है और उसके जो घपले घोटाले हैं वह कहीं खुल जाए तो क्या होगा। हम एक फहरिस्त आपके सामने बताते हैं। कंपनी भी है, कंपनी के मालिक का नाम भी है और रकम भी है। बहुत सब नाम नहीं ले सकते हैं क्योंकि सभी नाम लेने में सात सौ बेरासी लोगों के नाम लेने होंगे। सात सौ बेरासी नाम छोड़ दीजिए, टॉप मोस्ट दस पंद्रह नाम हम आपको बतलाते हैं, जैसे डीएचएलएफ स्कैम राजेश पधावन चौंतीस हजार करोड़ का यह पूरा स्कैम निकल कर आया। एबीजी शिपयार्ड ऋषि अग्रवाल बाईस हजार आठ सौ करोड़ का स्कैम ये निकल कर आया। स्टर्लिंग बायोटेक नितिन संसेरा सोलह हजार करोड़ का स्कैम निकल कर आया। डीपीआईएल घोटाला अमित भटनागर दो हजार छह सौ चौवन करोड़ का स्कैम निकल कर आया। रोटोमैक घोटाला विवेक और राहुल कोठारी का नाम आया, चौदह हजार करोड़ इनसे भी जुड़ा। वीडियोकॉन घोटाला वेणुगोपाल धूत का नाम सामने आया, तीन हजार दो सौ पचास करोड़। किंगफिशर यानी विजय माल्या नौ हजार नौ सौ करोड़। आईपीएल घोटाला ललित मोदी, जो और पहले चले जाइए, जिस जिक्र का जिक्र बार बार हो रहा था कि ललित मोदी और नीरव मोदी का जिक्र ही तो किया गया था, तो ललित मोदी एक हजार सात सौ करोड़ रुपए, गीतांजलि जेम्स नीरव मोदी तीन हजार दो सौ पचास करोड़ रुपए, गीतांजलि जेम्स मेहुल चौकसी तेरह हजार पांच सौ करोड़, आरईआई एग्रो संदीप झुंझुनवाला और Sanjay Jhunjhunwala चार हजार तीन सौ चौदह crore, Vinson diamond and jewellery चार हजार छिहत्तर करोड़। और आरबीआई ने अपने बट्टे खाते में इन सबको डालने की दिशा में कोई कोताही नहीं बरती। यानी जिस देश के भीतर में इन सारी चीजों को लेकर एजेंसियों को सक्रिय होना चाहिए, जो अडानी कांड के बाद से लगातार Parliament में गूंज रहा है, उस सवालों से दूर आरबीआई सक्रिय होती है कि मामला रेड कारपेट के नीचे चला जाए और लीगली तौर पर उसको रिटर्न ऑफ कहा जाता है, जहां पर कर्ज लेने वाला कर्ज नहीं चुका पा रहा है, यह सोचकर कह दिया जाता है कि ठीक है, कोई बात नहीं। सरकार के माथे पर कोई शिकन नहीं पड़ती है, क्योंकि मसला सरकार को बचाने का है या इस दौर में कानून को इस रूप में मोड़ने का भी है कि सरकार के ऊपर कोई आंच ना आए और सरकार पाक साफ दिखाई दे। क्या ऐसी स्थिति है? क्योंकि जब हम इस बात को परखना शुरू करते हैं कि क्या वाकई अडानी दोषी अगर हो जाएंगे तो क्या देश के प्रधानमंत्री मोदी भी दोषी हो जाएंगे? क्या अडानी का साम्राज्य अगर ढह जाएगा तो क्या भारत की इकोनॉमी के साथ प्रधानमंत्री मोदी ने जो पूरी इकोनॉमिक ढांचा bjp के लिए खड़ा किया है इस दौर में, वह भी ढह जाएगा क्या? या क्रोनी कैपिटलिज्म की जो तस्वीर जो कॉरपोरेट से खुली यारी दिखलाती है, क्या वह भी ढह जाएगा एक झटके में? या लोकतंत्र में खुद को बचाने के लिए कानून के साथ कुछ ऐसा खेल इस दौर में खेला जाता है जिसमें सब कुछ हमारे अनुकूल बना रहे। क्या ऐसी स्थिति है? हमें लगता है कि तमाम नीतियां इस देश के भीतर में अगर वो जांच के दायरे में आकर खड़ी हो जाए तो 2014 से 2023 तक की एक लंबी फेरिस्त है। वहां पर तो हम जिक्र सात सौ बेरासी लोगों का कर रहे थे कि इतने लोगों के नाम हमें लेने पड़ेंगे, लेकिन कल्पना कीजिए इस देश के भीतर में लगभग एक सौ चौंसठ योजनाएं ऐसी हैं जो ऐलान होती हैं, प्रचार प्रसार होता है, लेकिन इंप्लीमेंट की दृष्टि से जमीन पर वो गायब हो जाती है या नजर नहीं आती है या फिर फीकी पड़ जाती है या फिर उसके बारे में बार-बार जो कहा जाता है वो सब कुछ धूमिल दिखाई देता है। हमें लगता है कि आज उसमें भी दस पंद्रह चीजों का जिक्र करने की जरूरत है। उसमें शुरुआत तो नमामि गंगे योजना से ही होनी चाहिए। उसको लेकर भावनात्मक तौर पर मां गंगा ने जब बुलाया था, उसके बाद की परिस्थिति को परखिएगा तो हो सकता है आपकी हथेली में गंगा पानी के साथ कुछ प्रदूषण भी आ जाए। और उसके बाद स्वच्छ भारत स्कैम, यह भी एक बड़ा है। राफेल स्कैम छुपा नहीं है, लेकिन सरकार ने कहा था कि नेशनल सिक्योरिटी का मामला है, नहीं बताएंगे, सुप्रीम कोर्ट भी कुछ नहीं कर पाई। नोटबंदी का स्कैम क्या छुपा हुआ है? जो छह वजह बताई गई कि इस वजह से नोटबंदी हो रही है, छह वजह कहीं ज्यादा बड़े रूप में सामने आकर खड़ी हो गई, लेकिन सरकार के माथे पर शिकन नहीं। उसके बाद देखिए एनपीए का स्कैम दो लाख चालीस हजार करोड़ से बढ़ते बढ़ते कितने लाख करोड़ हो गया, इसका अंदाजा सिर्फ इस बात से लगना चाहिए कि तकरीबन ग्यारह लाख करोड़ सरकार ने माफ कर दिए एनपीए की रकम को कि बैंकों की किताब ठीक रहे। और उसके पीछे का जो पूरा गोरख धंधा था, जिन्होंने कर्ज लिया था, वह किस रूप में पॉलिटिकली सक्रिय रहे या पॉलिटिकल पार्टी को सक्रिय बनाए रखने के लिए कितना पैसा कहां से देते चले गए, ये एक अलग किस्सा और उसके साथ इलेक्ट्रॉल बॉन्ड जुड़ा हुआ है जो बारह लाख करोड़ से ज्यादा का इस दौर में हो गया। और विदेशी पूंजी भी लेने से कोई घबराहट नहीं है। एक लंबी फेरिस्त है सरकार के भीतर की चलती हुई, जो हो सकता है व्यापारियों को जीएसटी के जरिए भी लगती हो। और जब आप उस इलाके से गुजरे जहां विपक्ष के नेता विजय चौक तक आए थे, तो उनकी नजर बार-बार जा रही होगी सेंट्रल विस्ता की दिशा में। सेंट्रल विस्ता को लेकर तेरह हजार चार सौ पचास करोड़ का जिक्र जो बार-बार होता है, उसकी जरूरत को लेकर, उसमें जो जिन कंपनियों को लगाया गया उनको लेकर, ये सारे सवाल अनसुलझे से हैं इस दौर के भीतर में। और उसमें आपके जहन में पीएम केयर्स भी आएगा। पीएम केयर नाम है उसका, दफ्तर सरकार के दफ्तर के भीतर है, लेकिन वो इस देश की सरकार के पीएम केयर नहीं है, वो एक प्राइवेट हाथों में चीजें हैं जिसकी जानकारी बकायदा अदालत में दी गई। ये कौन सी परिस्थिति है कि खुले तौर पर एक ऐसा सिस्टम बना दिया गया और इस दायरे में इस देश के तमाम सार्वजनिक उपक्रमों को कॉरपोरेट को देना, पीएसयू का जो सेल है, पेट्रोल डीजल टैक्स जो रेवेन्यू सरकार की कमाई है, यह भी कल्पना के परे है कि सात और आठ लाख करोड़ 2022-23 के बीच में इतनी बड़ी रकम रेवेन्यू के जरिए कमाई गई जो कल्पना के परे है, इससे पहले कोई सोच नहीं सकता था। दुनिया के बाजार में कोई भी कीमत हो, हालांकि आज की तारीख में बहुत कम कीमत है डीजल कच्चे तेल की, लेकिन भारत में वह उसी कीमत में मिलेगा जिससे सरकार के पास पैसा आता रहे। सरकार की आर्थिक नीतियां और आर्थिक नीतियों के ऊपर प्रचार प्रसार का पैसा इन्हीं प्रोसेस से निकल कर आता है। ये टैक्स पेयर भर का पैसा नहीं है, यह सिर्फ सरकार की अपने कामकाज को करने की कमाई का एक हिस्सा बन गया है। उसके बाद आइए याद कीजिए पेगासस कांड, जासूसी कांड, उसमें भी इसी जिक्र था कि दरअसल नेशनल सिक्योरिटी है। निजीकरण और मोनेटाइजेशन के दायरे में इस देश में अलग-अलग मंत्रालयों के भीतर से जो योजनाएं निकाली गई वो सिर्फ 6 लाख करोड़ की नहीं है। दोनों को जोड़ दीजिएगा तो ये 6 लाख नहीं लगभग 50 लाख करोड़ पार कर जाएंगी, जिस स्थिति में 2025 तक के आंकड़े रखे गए कि इनका हमको मोनेटाइजेशन करना है या इनका निजीकरण करना है। और इस दिशा में जब आप बढ़ते चले जाएंगे तो योजनाओं की एक लंबी फहरिस्त आपके सामने आकर खड़ी हो जाएगी। तो 3-4 सवाल इस दौर में सबसे बड़े हैं, आखिर क्यों जरूरत पड़ी राहुल गांधी के 24 घंटे के भीतर, वह भी एक मैजिस्ट्रेट द्वारा दिए गए फैसले को लेकर, और उस फैसले के साथ जब यह भी जोड़ा गया कि 30 दिन के लिए जमानत देते हैं कि आप बड़ी अदालत में जाइए और इसको क्वैश करा सकते हैं, उसके बावजूद भी सक्रिय Parliament हुआ, लोकसभा हुई, लोकसभा का सचिवालय हुआ और तुरंत फुरत में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नोटिफिकेशन बना दिया गया। पहला सवाल इसी से जुड़ा हुआ है, क्या इस देश के भीतर में 9 बरस के बाद इस देश की जनता उस पूरी प्रक्रिया को समझ चुकी है जहां पर जो भी सवाल करे या जो भी सवाल करते हुए सरकार को कटघरे में खड़ा करे उसको मैसेज देने की जरूरत है और मैसेज खुले तौर पर होना चाहिए, यानी मैसेज छुप के नहीं दिया जाएगा जिससे बाकी लोग घबराने लगे। यानी राहुल गांधी को अगर सदस्यता रद्द की जाती है तो सोचिए नीतीश कुमार क्या सोचेंगे, ममता बनर्जी क्या सोचेगी, अखिलेश यादव क्या सोचेंगे, या फिर अरविंद केजरीवाल क्या सोचेंगे, या सत्ता से दूर बैठे शिवसेना के उद्धव ठाकरे क्या सोचेंगे और एनसीपी के शरद पवार क्या सोचेंगे। इनके तो हाथ पांव फूलने लगेंगे। जब राहुल गांधी को नहीं बख्शा तो फिर बाकियों की क्या औकात, और बाकियों को लेकर तो कभी भी अंदर डाला जा सकता है, इनके पीछे तो देश भर का कोई संगठन भी नहीं है। congress के पास संगठन है तो मोहल्ले के भीतर आतंक और खौफ फैलाने का बहुत पुराना रास्ता रहा है। उस मोहल्ले के सबसे बड़े गुंडे को पकड़िए और उसको अंदर डाल दीजिए तो सारी चीजें हो जाती हैं परिस्थिति। तो क्या ये गुजरात मॉडल का एक नायाब रूप है जो भारत के लोकतांत्रिक और संसदीय राजनीति के भीतर भी उसी तर्ज पर आकर खड़ा हो गया है? और ये मैसेज खौफ पैदा करने का है या खुद खौफ में आ चुके हैं इसलिए हड़बड़ाहट में लिया गया ये फैसला तो नहीं है। हमने जानबूझ के आज पीछे जॉर्ज फर्नांडिस की एक किताब रखी है।
जॉर्ज फर्नांडिस जेल में थे मुजफ्फरनगर में और नारा लगने लगा था कि जेल का ताला टूटेगा, जॉर्ज फर्नांडिस जीतेगा। जेल का ताला भी टूटा, जॉर्ज फर्नांडिस भी छूटे और उस वक्त इंदिरा गांधी चुनाव हार गई। इतिहास देखिए कैसे घूमकर उसी दिशा में खड़ा हो गया है। इंदिरा गांधी को दो हजार एक उन्नीस सौ सतहत्तर के जनवरी के महीने में यह लग नहीं रहा था कि वो चुनाव हारेंगी। उनके इर्द गिर्द के सारे लोग कहते थे चुनाव जीतेंगे। इमरजेंसी हटाई, चुनाव हुआ, चुनाव हार गई। वो जिस रैली में जाती थी बड़ी भीड़ लगती थी और भीड़ लगते वक्त, जिसका जिक्र विशन किताब ये वाली है, विशन टंडन की जो किताब है आपातकाल, एक डायरी के तौर पर है, उन्होंने इस किताब में इस बात का जिक्र किया हुआ है कि कैसे अपने तौर पर जब वो रैली करने जाती थी तो लोगों की भीड़ रहती थी और लोग देखने आते थे वो कौन सी महिला है जिसने इस देश में इमरजेंसी थोप दी, जिसने इस देश के भीतर में लोगों को जेलों में ठूस दिया। और जिस तरीके से दिल्ली के भीतर संजय गांधी ने उस दौर में जो कुछ किया, वो सारी चीजें कहीं इंदिरा गांधी के साथ जुड़ती चली गई। तो क्या वाकई मौजूदा वक्त में देश के प्रधानमंत्री को लेकर लगती हुई रैलियां और उसमें भीड़ कहीं उस दिशा में तो नहीं जा रही, और ये खौफ इस दौर में सत्ता के माथे कहीं परेशान करने तो नहीं लगा है, और इसलिए हड़बड़ाहट में एक के बाद एक फैसले इसलिए तो नहीं लिए जा रहे हैं कि मुद्दा सरकार बने ही नहीं, मुद्दा विपक्ष बन जाए, मुद्दा राहुल गांधी बन जाए, राहुल गांधी के जरिए नेशनलिज्म का मुद्दा आ जाए, कभी नेशनल सिक्योरिटी का जिक्र हो, यानी कहीं राष्ट्रवाद का जिक्र हो, कहीं धर्म का जिक्र हो तो हिंदुत्व का बोलबाला हो। ये सारे चीजें डायलॉग्स दरअसल इलेक्शन की दिशा में बढ़ते हुए कदम है। और जब हम इन बातों का जिक्र कर रहे हैं तो तीसरा मुद्दा कहीं बड़ा है, यानी एक तरफ खौफ पैदा करना, एक तरफ खौफ जदा हो जाना। और तीसरी सिचुएशन यह है कि 2024 के बाद की परिस्थितियों को लेकर पहली बार विपक्ष के भीतर उस तरीके का करंट दौड़ने लगा है जहां उन्हें समझ में आने लगा है कि दरअसल ये 2014 नहीं है, ये 2019 भी नहीं है, और 2024 के बाद 2029 पता नहीं आए कि ना आए। यानी वो पूरे नेताओं की कतार और उनकी उम्र और उनकी राजनीतिक जमीन को जरा परखने की कोशिश कीजिए जो विपक्ष में मौजूद है, उनके लिए 2024 जीवन मरण का सवाल है। लेकिन जीवन मरण का सवाल अगर उस पार है तो इस पार भी है। इसीलिए फैसले तुरंत फुरत में लिए जा रहे हैं और 24 घंटे से भी कम वक्त में सूरत के मैजिस्ट्रेट के दिए फैसले पर अमली जामा पहनाते हुए राहुल गांधी की सदस्यता रद्द करने का ऐलान बाकायदा नोटिफिकेशन के जरिए कर दिया गया। यह मैसेज है कि अब congress सड़क पर, rahul gandhi जेल में और भारत की राजनीति में एक बड़ा उबाल, या फिर अदालत के जरिए मामला क्वैश और संसद की महत्ता खत्म और इसके बाद सड़क पर इस देश में सियासी बोलबाला और उसका संग्राम, या एक तीसरी स्थिति है कि इसके आगे क्या-क्या होने वाला है इसका इंतजार इस देश को करना है, देखना है, या फिर 2024 की दिशा में बढ़ते हुए कदम शायद जनता के फैसले का इंतजार कर रहे हैं। यही मुश्किल है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।